Hard Hitting Vlogs. Hello viewers, भाई आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है, क्या विरोधी दल एकजुट होकर भी बीजेपी को पछाड़ सकते हैं? क्या Congress कोई बड़ा गठबंधन बनाकर 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को मात दे सकती है? दोस्तों, इस वीडियो में हम तीन बड़े कारण आपको बताएंगे जिनसे लगता है कि 2024 में बीजेपी को नहीं हराया जा सकता है। Congress पार्टी के पिचासीवें पूर्ण अधिवेशन में 2024 लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी एकजुटता का मुद्दा जोर शोर से उठा। छत्तीसगढ़ के रायपुर में देश की सबसे पुरानी पार्टी का सम्मेलन आयोजित हुआ। इसमें कहा गया, एनडीए से मुकाबला करने के लिए समान विचारों के आधार पर एकजुट विपक्ष की बहुत ज़रूरत है। अधिवेशन में इस संबंध में एक प्रस्ताव भी पारित किया गया। इसके अनुसार Congress पार्टी समान विचारधारा वाले धर्मनिरपेक्ष दलों के बीच सहमति बनाने की कोशिश करेगी। लेकिन सवाल यह है कि क्या Congress विपक्षी एकता की धुरी बन पाएगी? इससे भी बड़ा सवाल है कि अगर Congress इस मकसद में कामयाब हो भी गई तो क्या विपक्षी गठबंधन इतना ताकतवर हो पाएगा कि वह बीजेपी का मुकाबला कर ले? दोस्तों, Congress पार्टी ने 2003 के शिमला सम्मेलन भी ऐसा ही प्रस्ताव पास किया था। तब सोनिया गांधी Congress की अध्यक्ष थीं। उन्होंने 2004 को लोकसभा चुनाव के लिए सहयोगियों को साथ लेने का अभियान छेड़ा। निश्चित तौर पर उस वर्ष Congress की जीत में गठबंधन की बड़ी भूमिका रही। हालांकि हालांकि यूपीए चुनाव बाद अस्तित्व में आया, लेकिन चुनाव पूर्व उसके सहयोगी की लिस्ट में पांच बड़े नाम जुड़ गए थे, एनसीपी, टीआरएस, डीएमके, जेएमएम और एलजेपी। इसका परिणाम ये हुआ कि इन पार्टियों के दबदबे वाले प्रदेशों क्रमशः महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, झारखंड और बिहार में गठबंधन को 114 सीटें मिल गईं। यूपीए के हिस्से में आई कुल सीटों का ये 52 परसेंट था। तब Congress के उन नए गठबंधन दलों ने ही छियालीस सीटें जीत ली थीं। दोस्तों, एक्सपर्ट बताते हैं कि 2024 में 2004 का इतिहास नहीं दोहराया जा सकता है और इसके तीन कारण गिनाते हैं, जिसमें पहला कारण ये है, राष्ट्रीय स्तर पर दलगत राजनीति में बड़ा बदलाव आ चुका है। बीजेपी बहुत आगे निकल गई है और उसका दबदबा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। 1989 से 2014 के बीच भारतीय लोकतंत्र गठबंधन के दौर से गुजरा। इस दौरान बीजेपी अपना जनाधार बढ़ाने में जुटी रही। पार्टी ने हिंदुत्व और राष्ट्रवाद के सूत्र पर धीरे धीरे अपना मजबूत वोट बैंक बना लिया। मतदाताओं पर बीजेपी की पकड़ को इस बात से आंका जा सकता है कि 2019 के लोकसभा चुनावों में मजबूत विरोधी गठबंधनों के बावजूद वह आगे निकल गई। बीजेपी के खिलाफ यूपी में बीएसपी और एसपी, कर्नाटक में Congress और जेडीएस, झारखंड में Congress, जेएमएम और जेबीएम साथ आए थे। फिर भी बीजेपी ने 2014 से भी बड़ी जीत हासिल कर ली।
उसे 43 परसेंट लोकसभा सीटों पर बहुमत हासिल हुआ। इस चुनाव परिणाम ने अलग अलग दलों के वोट प्रतिशत को मिलाकर आंकने का गणित ही बिगाड़ दिया। बीजेपी की बढ़ती ताकत का आकलन index of opposition unity IOU से भी लगाया जा सकता है। दोस्तों 2014-2019 के चुनावों में बीजेपी को विरोधी गठबंधन के प्रदर्शन के आधार पर सूचकांक तैयार किए गए। इसके मुताबिक बीजेपी को 2014 के लोकसभा चुनाव में 64 आईओयू का सामना करना पड़ा। यही आंकड़ा 1947 से 1971 तक Congress के खिलाफ रहा था, जब पार्टी का राष्ट्रीय स्तर पर दबदबा हुआ करता था। 2019 में तो बीजेपी के खिलाफ विपक्षी एकजुटता और भी मजबूत हुई और उसे 2014 के चौंसठ परसेंट के मुकाबले इस बार 85 परसेंट आई का सामना करना पड़ा। लेकिन हैरत की बात यह है कि बीजेपी को इसका नुकसान नहीं हुआ, बल्कि पार्टी 2014 की बजाय दो सौ बयासी सीटों के मुकाबले 2019 में 303 सीट जीत ले गई। दोस्तों, दूसरा कारण ये है, बीजेपी विरोधी महागठबंधन खुद के लिए घातक साबित हो सकता है। अगर जनता के बीच परसेप्शन ये बन जाए कि ये सभी अवसरवादी दल अपने हितों के लिए एकजुट हुए हैं, इनका देश इससे कोई लेना देना नहीं है, अगर मतदाताओं के मन में ये बात घर कर जाए कि गठबंधन दलों के पास कोई विजन नहीं है, तो बड़े बड़े गठबंधन भी चुनावों में धराशायी हो सकते हैं। दो राजनीतिक विज्ञानियों संदीप शास्त्री और वीणा देवी ने 2019 के लोकनीति सर्वे डेटा के हवाले से दर्शाया है कि कैसे कर्नाटक में Congress जेडीएस के बीच तालमेल के अभाव से गठबंधन की चुनावी नैया डूब गई। सर्वे डेटा से पता चला कि ऐतिहासिक रूप से Congress के साथ रहे दलितों के 40 परसेंट मतदाता बीजेपी के पक्ष में चले गए। इसी तरह हमेशा जेडीएस के साथ रहने वाले वोक्कालिंगा वोटरों का 60 प्रतिशत बीजेपी का समर्थक हो गया। उधर यूपी में तो एसपी बीएसपी के साथ आने के आने से जाटव, यादव और मुस्लिम मतदाता एकजुट हो गए, लेकिन गैर यादव मतदाताओं का भी बीजेपी के प्रति ध्रुवीकरण हो गया। इसका नतीजा ये हुआ कि बीजेपी 80 में से बासठ सीटें जीत गई। दोस्तों, तीसरा कारण इसका ये है, किसी भी विरोधी दल के पास मोदी फैक्टर का कोई काट नहीं है। 1971 में जिस तरह इंदिरा गांधी के खिलाफ गोलबंदी विरोधियों को भारी पड़ गई थी, उस उसी तरह 2019 में मोदी विरोधी गठबंधन बैकफायर का शिकार हो गया। इसका बड़ा कारण यह है कि प्रधानमंत्री मोदी का अपना एक अलग वोट बैंक बन गया है, जो सिर्फ और सिर्फ उनके चेहरे पर वोट करता है। 2019 के लोकनीति सर्वे में एक तिहाई लोगों ने कहा था कि अगर मोदी पीएम का चेहरा नहीं होते तो उन्होंने बीजेपी को वोट नहीं दिया होता। दोस्तों, Congress पार्टी 2004 के लोकसभा चुनाव में इसलिए नहीं जीत पाई थी क्योंकि 2019 के लोकसभा मुकाबले में उसका बड़ा गठबंधन था। 2004 में Congress पार्टी ने दो चार सौ चौदह लोकसभा सीटों पर अपने कैंडिडेट खड़े किए थे, जबकि 2019 में वह 421 सीटों पर लड़ी। 2004 में Congress को सफलता इसलिए मिली थी क्योंकि तब Congress के सभी सहयोगी दलों का कुल मिलाकर एक ही राग था, गरीब बनाम अमीर। इसके अलावा अब भी मोदी सरकार के मुकाबले तत्कालीन अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार काफ़ी कमज़ोर थी। इसीलिए अगर Congress पार्टी बहुत बड़ा गठबंधन बनाने में कामयाब हो भी गई तो अगले वर्ष होने वाले लोकसभा चुनावों में वह BJP को पछाड़ देगी, इसकी संभावना नहीं के बराबर ही है। उसे मोदी शाह की BJP से मुकाबला है, अटल आडवाणी की पार्टी से नहीं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.